क्या आपके शरीर पर हो जाते हैं नील के निशान अगर हां तो जरूरी नहीं है कि ये चोट के कारण हो इसके और भी अन्य कारण हो सकते हैं वैसे युवा लोगों के मुकाबले बुजुर्गों को नील पढ़ना ज्यादा कतनाक हो सकता है तो आप इसे नजर अंदाज बिल्कुल भी ना करें तो आईए जानते हैं इस वीडियो के द्वारा कि शरीर पर नील के निशान क्यों पढ़ते हैं तो सबसे पहले जानते हैं नील पढ़ने की कारण तो सबसे पहला है हीमोफोलिया तो हीमोफोलिया एक ऐसी मिमारी है जो किसी भी व्यक्ति के खून के ठक्के को नहीं बनाने देती तो इस वजह से खून का बहाव नहीं रुक पाता लगतार खून बहने से व्यक्ति की अकसर जो है वो मौद भी हो जाती है और जिसके कारण नील जो है वो पढ़ते हैं वाई दूसरी चीज़ है वितमिन सी या फिर की कमी जहां वितमिन सी और वितमिन के की कमी से शरीर में नील आसानी से पर सकते हैं तो ब्लाड रोकने में विटमिन के बहुत मदद करता है। ये तत्व चोट को कम भी करता है। मैं तीसरा कारण है ज्यादा शराब का सेवन करना। ज्यादा शराब पीने से भी नील के निशान जल्द पढ़ जाते हैं। तो अगर व्यक्ति को लीवर से जुड़ी कोई भी बिमारी होती है तो ये निशान जो है बहुत आसानी से पढ़ जाते हैं। मैं चौथा कारण है कैंसर। तो कैंसर को लुकीमिया भी कहा जाता है। इसकी कारण शरील में जगा जगा नील पढ़ने की संभावना ज्यादा होती है। हालाकि लुकीमिया से होने वाला घाव जो है वो अन्य घावों से बहुत अलग होता है इक और कारण जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं वो है खून पतला करने वाली दवाईयों का सेवन जिहां खून पतला करने वाली दवाओं के लगतार सेवन से नील के दाग दिखाई देने लगते हैं जिससे ब्लीडिंग रोपना मुश्किल हो जाता है इसलिए जब तक जरूरत ना हो तब तक इसे खाने से बचे क्योंकि ये चोट लगने का खत्रा और भी ज्यादा बढ़ा देती है तो अगर आपको भी बार बार शरीर पर नील के निशान हो तो इन बातों का विशेश ध्यान दे और इनसे बचने की कोशिश करें साथ ही अपने डॉक्टर से जरूर संपर करें